सब की परिच्छा लोग और महादेव की कभी परिच्छा है महादेव की परिच्छा लेने से अच्छा है कि आम महादेव की परतिच्छा लेए परिच्छा में जो सुख नहीं है शंकर वगवान की परतिच्छा में वो सुख है एक पत्र किसी ने भेजा, उस पत्र में उन्होंने लिखा, ठापा अजे भेजा था किसी ने उसने, पिमला देवी, बत्तिस, नार्कोटिक्स, कालोनी, महाविय नगर, पर्थम, पौटा राजस्थान, कई बेठी हो, कहा थिला सकते हैं। अगर कहीं बेठी हो, अपना हाथ हिला सकते हैं। जहां कहीं बेठी हैं। विमला देवी, महाविय नगर पर्थम, पौटा राजस्थान, इन पत्रों को दिखा हीं क्या? हाथ हिला दो इवार, हाँ ठीक थी, श्री शिवाय नमस्तुर। इन पत्रों को आप आस्था चेनल या टीवी के मात्यम से भी पढ़ा करें। इन पत्रों को हम ना पढ़े, आप भी पढ़ा करें। गुरुजी मेरा नम विमला देवी है, मैं कोटा राजस्थान के महाविय पर्थम में, इस्थित मकान नंबर 23 में रहती हूं। आप लोग LCD पर, आस्था चेनल पर इन पत्रों को अवश्यक हैं। मेरे भोले नात की बहुत बड़ी भक्त हूं। बाबा का मैं क्या गुणगान करूं। मेरे शरीर में तीन साल से गाठ हो रही थी। मैंने इसे डाक्तर को दिखाया तो उनने आपरेशन का कहा। और आपरेशन होने के, कई कारण होने के कारण वज़ आपरेशन कैसे करा। या धाट धीरे धीरे बड़ी होती जा रही थी और मैंने ध्यान नहीं दिया। एक दिन में आपके मुख से कथा सुन रही थी, वहां आपने कथा में कहा था कि जिसकी बेमारी गंबीर होती है, उसे तीन महीने लगा था, भीख होने में लगता है, बाबा के चरड़ों में एक लोटा जल चड़ाओ, शिवर का गुणगान करूँ, गुरुजी मैंने कोटा अने के तीम महीले बाद दाक्टर से बाइयो सीखी, जाच करवाई, तो उसमें मुझे कैंसर निकला, जब कैंसर बताया, लगत डाक्टर ने हमें तुरंत जैपूर में, भगवन महावीर कैंसर हास्पिटल जाने को कह दिया, और हम वहां भी दाक्टर में जाच करा और कैंस कि अप्रिशन की तैयारिया करने लगे और मन में एक बात है गुरुदेव मेरे घर के लोग करते हैं कि शिव का भजन करा है तो बाबा कुछ होने नहीं देगा श्री शिवाय नमस्तु भ्यम बाबा को कहकर अप्रिशन ठेटर में गई और बाबा से कहा गांठ निकल जाए चल जाएगा अप्रिशन हो जाए चल जाएगा पर कैंसर नहीं निकलना चाहिए गुर्देव बाबा से बिंती करकर अप्रिशन ठेटर में श्री शिवाय नमस्तु भ्यम कहकर चली गई जबती रही अप्रिशन हुआ होश आया मुक्स श्री शिवाय नमस्तु भ्यम कहा जाच मुंबई गई और बाबा की किरपा से मुझे कैंसर नहीं निकला बाबा की किर अराम है अब बैठिये बाबा की पुता विराजी शिवतत्विसी को कर आपका भजन आपकी भक्ति आपका विश्वास जितना तड़ी हो उसमें फल की प्राप्ति होते हैं फल की प्राप्ति प्राप्ति